दोस्तो आगे हैं ग्रामी चिकिस्त की एक नई अपडेट के साथ में जहां पर अगर आपके पास ये कागजात अगर नहीं है तो आप अभी से ही सतर्क हो जाएं क्योंकि अगर आप गाइडलाइन का उलंगन करते हैं तो आप पर भी जो है करवाई हो सकती है सांती सांत फर्मासिस्ट वालो जो भी फर्मासिस्ट के हुए है या फिर दवा दुकान खोले हुए है उन सभी के लिए जो है ये वीडियो जो होने वाला है दोस्तो चले दोस्तो वीडियो को सुरू करते हैं लेकून उससे पहले आप सभी से रेक्वेस्ट है जो भी चैनल प दवा दुकंदार वालों के लिए होने वाला है आप इस वीडियो को अगर नहीं देखेंगे तो कहीं न कहीं आप पड़ भी अगर नियम के तहत उलंगन करने पर करवाई कभी भी हो सकती है तो मैं इस वीडियो के मादम से आप सभी को बताऊंगा तो मैं बता दू कि पहले मा गाइड लेंड का पालन नहीं किया गया था और उनसे जरूरी कागजात भी नहीं मिले यानि कि उन पर छापे मारे गए दवा दुकानों पर जहां पर पाया गया है कि जो है गाइड लेंड का पालन नहीं कर रहे हैं उनके पास जरूरी कागजात नहीं है और बीना कागजात क वो जो है दवा दुकान चला रहे हैं जिसको ले करके ये मामला जो है आपको शिवान के तरफ से आया है तो वैसे जो ग्रामें चीकिश सक सभी को मालूम होगा कि जो भी दवा दुकान चलाते हैं या प्रैक्टिस करते हैं तो आपके पास कहीं न कहीं जो है सर्टिफिकेट हो अगर आप दवा का खड़ीद या बिक्री कर रहे हैं कितने का खड़ीद कर रहे हैं कितने का बिक्री कर रहे हैं उसका भी आपके पास बील होना चाहिए अगर आपके पास बील नहीं होगा तो भी आप पर करवाई हो सकती है साथी साथ जो भी गरामिंची की सक जो की गाओं में प्रैक्टिस करते हैं तो आप सभी को मालूं हुआ कि गाओं में प्रैक्टिस करने के लिए आपके पास जो है CCH का सर्टिफिकेट यानि की Community Care Health का सर्टिफिकेट आपके पास होना अनिवार्ज है या फिर ड्रेसर का या फिर फर्मासिस्ट का certificate होना अनिवार्ज है तभी आप गाओं में first ad का work कर सकते हैं दोस्तों साथ ही साथ जो भी आप दवा दुकानों में जो भी खडिद या विकरी करते हैं उसका आपके पास बिल होना अनिवार्ज होना चाहिए वही जो है आपको इस फिपर कटिंग के माध्यम से कहा जा रहा है तो क्या है मामला वो मैं बता दू आप सभी को कि खडीद और विक्री का बेवरा नहीं दिखाने पर जो है इगारा दवा दुकानों को जो है लाइसेंस जो है यहाँ पर सस्पेंड कर दिया गया है वो मैं बता दू कि सिवान में जीले में विभागिये गाइडलाइन के अनुसार जो है दवा दुकानों का संचालन नहीं करने का रोप में जो है दुकानों की जांच तेज कर दी गया यानि कि लगवालवा सभी दुकानों की जांच चल रही है सीवान के अलावे जरूरी नहीं है कि सीवान में अभी आप जीस तरीके से देख रहे हैं कि अलग अलग जीलो में जीस तरीके से ग्रामिन चिकिस्टक पर छापे मारे जा रहे हैं या फिर जो है दवा दुकांदारों पड़िया या फिर अवैद रूप से जो नर्सिंग होम छल रहे हैं उन्साभी पर छापे मार करें कैसे कागजात्या आवं्टिति किसा जा रहा है कागजात्य द्रग इंस्पेक्टरों दुकानों की जांच कि जा रही है और पफ्छले अप्रेल मा में 19 में इधारा दूप को जो सब्सक्पेंद किया गया है और इन दुकानों में बड़े पैमाने पर अनियमीता बढ़ती गई है जो भी दुकांदार जिनके पास लाइसेंस नहीं है बिना लाइसेंस के अगर वो दवा दुकान चला रहे तो उन पर कभी भी जो है ड्रग इंस्पेक्टर के द्वारा जो है करवाई हो सकती है और ड्रग इंस्पेक्टरों के जात के द्वरान जो है दुकानों में क्रे विक्रे पत्र भी नहीं पाया गया है यानि कि आपको खड़ी पर भी जो है बिल देना है यानि के जो है अगर आप द्वा सेल करते हैं तो उसका जो है आप बिल रसीद कस्टमर को देंगे अगर आप बिल नहीं देते हैं तो आप पड़वी करवाई हो सकती है लेकिन किसी भी दुकान में यहां यह बिल कैसे में नहीं मिल पाया है यहां तक की यहां से दबा की खड़िदारी करने से संबंधीत उसका भी record यहां पर संधारित करना है लेकिन ऐसा भी रेजिस्टर में नहीं पाया गया है और साथी साथ जो है दो दवा दुकानों में फर्मासिस्ट भी नहीं पाया गया है यानि कि दवा दुकान चल रहा है लेकिन बीना फर्मासिस्ट के वो दवा दुकान चल रहा है तो कहीं न कहीं जो है ये एक बड़ी लपरवाही जो है कहीं जा सकती है और साथी साथ मैं बता दू कि जिन दो दवा दुकानों में फर्मासिस्ट नहीं पाए गया है उसमें चौधरी मेडिकल हॉल, गौसाला रोड सिवान तथा हिंदुस्तान मेडिकल हॉल, गोडिया कोठी इन दोनों दुकानों को नए अस्तर से फर्मासिस्ट लाने को कहा है और इसके जब तक दोनों दुकानदारों नए सीरे से फर्मासिस्ट नहीं लाएंगे तब तक इनकी दवा दुकाने बंद रहेगी तो ऐसा आपको गौर्मेंट के तरफ से इंस्पेक्शन आया है और उन और दवादुकंदारों को निर्देश दिया गया है कि विभाग दोआरा जाड़ी गाइडलेंज के अनुसार ही जो है दवादुकान का संचालन करना है और किसी भी तरह के नियमावली में अनियमित्ता पाई जाएगी तो उन पर करवाई की जाएगी और सभी दुकानों पर ह हर हाल में फर्मासिस्ट रखने को कहा गया है जितने भी दवा दुकान है उस पर फर्मासिस्ट ब्वाज होने चाहिए और जांच के दोरान फर्मासिस्ट अगर अनुपस्थित पाये जाने पर भी उन पर करवाई की जाएगी और बताया जाता है कि दवा दुकंदारों द्वारा फर्मासिस्ट का कागजात विबाग को उपलब्द करा दिया जाता है लेकिन फर्मासिस्ट दुकानों पर नहीं रहते हैं इससे बिना फर्मासिस्ट के दवा दुकानों का संचारन होता है इसके अलावा करेकर रेजिस्ट करती है तो पता चलता है कि जो लाइसेंस ये वेक्ती लिये थे यह फरमासिस्ट कर्षाइफ कर दोर्ब हो सहायक कंट्रोलर दोरा माँगे गया जवाब दुकन दारों द्वारा जो है संतोस्प्राद जो है नहीं दिया गया और कई तरह कहजात उपलब्ध नहीं कराए गया इस प्थे से इन्दुरणों का लाईसेंस छास्पेंड कर दिया गया है उन्हें पूप्लर मेडिकल हॉल 60 दिनों के लिए एजी मेडिकल भगवानपुर के 60 दिनों के लिए निलम्बित किया गया इसी तरीका से कई परकार के मेडिकल हॉलो को यहाँ पर निलम्बित जो है सस्पेंड जो है दोस्तों किया गया है तो यह थी आज की लेटेस्ट खबड़े जो की दवा दुकंदारों के लिए सांती साथ ग्रामिन चीकिसकों से लिटेस्ट खबड़े थी जो की कोई भी ग्रामिन चीकिसक या दवा दुकंदार अगर आप जो है प्रैक्टिस करते हैं या दवा बेशते हैं तो आपको भील क्रãy या विकर्य का जो खडिद करते हैं, उसका भी भील आपके पका होना चाहिए और जो बेशते हैं, कैस्स मेमो जो है, हर कस्टमर को देना है, उसका भी भेज़़ा आपके पास होने चाहिए, तो यह थी आज के लिए टेस्ट नोटिफीकसन, जो कि इस नोटिफीकसन क साथ में तब तक के लिए धन्यवाद